अग्याइज वाट्स आप आज का हमरा टापिक है नंबर सिस्टम तो आज हम नंबर सिस्टम का फर्स्ट पाट कवर करेंगे एंड उसके बात सेकंड पाट फिर थर्ड पाट हम कवर कर देंगे ओके और इसमें हम बहुत सारे इंपोर्टक वस्चंस जो कीईजी भी है एक्वस में आते है ऐसे क्वस्चंस हम कवर करेंगे क्योंकि हम देखेंगे पहला पाट ठीक है तो चलिए श्रू करते है सो यहाँ पर हमने कोश्चन हिंदी में और इंग्लिश-दोन में इव दी कोश्चन लिखा है तो अगर हमसे मेडे वाले हैं तो हिंदी में और इंग्लिश मेडे वाले हैं तो आपको इंग्लिश में कॉश्टन मिल जाएगा ठीक है तो कह दिया है कुश्टन नम्र न में दो संख्यां का योग 40 है तथा उनका अंतर 6 है तो बड़े संख्या कौन सी है निकालना है मेंस सम अफ टू नमबर से 40 एंड दिफरेंसे 6 दिफाइंड लार्जर नमबर अब योग मेंस मान लिजे कि वह दो संख्या एक्स एंड वा यह दो संख्या है तो इनका योग 40 है और उनका अंतर कितना है छे दिया है ठीक है तो अमर पास दो एक्वेशनस मिल गए और दो अन्नों है तो अगर हम इन दोनों को एड कर दे तो यह प्लस वाइ मैनस वाइ कैंसल हो जाएंगे तो इधर से आएगा 2x और इधर से आएगा 46 40 और 6 46 हो गए तो इस पर से x is equal to 23 मिल जाएगा तो अब अगर y का वाइ निकालना है तो का करना पड़ेगा माले यह पहला है एक्वेशन x प्लस y is equal to 40 है तो इस में x का वाइ लिख देंगे तो 23 प्लस y is equal to 40 आएगा तो इस पर से y is equal to कितना आएगा 17 तो यह रावा यह राय एक्स x is equal to 23 है y is equal to 17 तो दोनों में से बड़ी संख्या कोंसी है ते इस है जो कि option b है ठाके बड़ी संख्या निकालना थी तो x is equal to 23 यह बड़ी बड़ी संख्या है larger नमबर है तो option b is the correct answer ठाके guys चलिए next question देखते है दो संख्याओं का योग 36 है तथा उनका अंतर 12 है तो चोटी संख्या कोंसी है निकालना है माली जी कि दो नमबर से x and y है तो उनका योग 36 एंड उनका जो अंतर है वो 12 है तो फिर से इन दोनों को अगर हम जोड देंगे तो यह plus y minus y कट जाएगा इधर आएगा 2x is equal to क्या आएगा यह 48 ठीक है तो इस पर से x is equal to हम लिख सकते है 24 तो y का value निकालना है तो क्या करना पड़ेगा माली जी यह पहला है question x plus y is equal to 36 है इसमें हम x का value पूट कर देंगे ज 24 प्लस y is equal to 36 तो y is equal to कितना आएगा 12 तो यह रही y की value यह रही x की value तो मेकानिकलना है smaller number छोटी संख्या तो छोटी संख्या 12 है ठीक है जो कि option b है so option b is the right answer ठीक है चलिए third question देखते है question में कहां दिया है दो संख्याओं का योग 75 है तता उनका आंतर 25 है तो दोनों संख्याओं का गुनफल निकालना है या फिर product दोनों संख्याओं का निकालना है तो फिर से again वही x plus y is equal to कितना है 75 है 75 है और दोनों का आंतर 25 है तो अगर हम दोनों को जोड देंगे तो plus y minus y cancel इदर आएगा 2x is equal to 100 आजाएगा तो x is equal to आगया 50 50 तो अब अगर y का value निकालना है तो से पहला वाला equation लेंगे इसमें x का value पूट करेंगे 50 तो y का value आजाएगा 25 तो यह रहा y यह रहा x तो हमें इन दोनों का product गुनफल निकालना है तो x into y करेंगे means 50 into 20 जो कि आएगा 1250 है यह ना गाइज 1250 हमारा answer आगया है जो कि है option b so option b is the correct answer ठीक है all right चल लिए अगला question देखते है question number 5 दो संख्यों का योखफल 8 है तथा उनका गुनफल 15 है तो उनके व्यूतकरमों का योखफल क्या होगा sum of two numbers is 8 and their product is 15 then the sum of their reciprocal is what अब इसको हम दो तर्की से कर सकते है चलिए आपको पहला method सुन जाता हूँ x plus y is equal to 8 है and उन दोनों का गुनफली means x into y is equal to 15 है तो इस पे से हम कहले सकते है कि y is equal to 8 minus x तो इसको हम इसमें put कर देंगे तो x into के आएगा 8 minus x is equal to 15 तो इदर से आएगा 8x minus x square is equal to 15 अब यह है quadratic equation तो इसको हम rearrange करके लिखेंगे तो यह minus x इदर जाके plus x हो जाएगा और यह plus 8x minus 8x हो जाएगा ठीक है तो x square minus 8x plus 15 is equal to 0 तो यह है अमरा quadratic equation अब इसको में solve करना है तो अब अगर इससे solve करना है तो क्या करेंगे यह जो minus 8x है इसको हम minus 5x minus 3x ऐसे लिख सकते है और यह plus 15 को 15 as it is is equal to 0 तो अब इन दोनों और इन दोनों को हम पकड़ेंगे तो अब करना का है इन दोनों में से means x square minus 5x में से हम x common निकालेंगे तो क्या आएगा तो आएगा x common निकालने पर x minus 5 आज आएगा ओके एंड बाकी दोनों में से 3 common निकालेंगे तो x minus 5 common आएगा तो is equal to 0 तो अब देखा जाए तो यह x-5 x-5 दोने तरफ आए तो हम इसे कमा निकाल लेंगे x-5 को और ड्राकेट में कहा आगा इधर से x और इधर से मानस 3 तो x-3 आगया इस इकोस तो 0 अब इस पे से हम लिख सकते हैं कि x is equal to 5 कॉमा 3 ठीका ना मैंस x-y is equal to 0 करेंगे तो x is equal to 5 आएगा and x-3 equal to 0 किया तो x equal to 3 आगया मैंसे उसकी आपर दो value आगए 5 और 3 अब y को कैसा fund करना है यह जो first all equation x plus y is equal to 8 ठीक ना x मैंसे फिर y is equal to 8 minus x इस equation में x की value लख रहे हैं रखने है तो अगर हम y is equal to x की value 5 रख देंगे तो y is equal to 3 आएगा and अगर x की value 3 रख देंगे तो y की value 5 आजाएगे ठीक है ना तो y की value के आगे हमार पास 3,5 तो इस पर से हम एक खुरून रोजे समझ सकते हैं कि x की value 5 है तो y की value 3 है और x की value 3 है तो y की value 5 है में निसमेरे दो नंब्रिस क्या हो गए फाइव 23 तीन पाच ट्रिका है तो में न तो दो नमर्स ड्रापर प्रापाच i5zessy 5, 3 & 3又 3, 5 कुन सा विल दोनुमें से कोई फ्राखने पडेगा टीक है तो अब करना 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 हों के Yani Yes दो हम डालेक्ट लिए अंसर पर जाएंगे उफिक्रम का योग्फल निकालना है तो पाच का विच्रम 1 by 5 और तीन का 151 तो इसको अग्र साल करें गे तो क्रास मल्टिप्लिकेशन से आड़ बाय पंदर आंसर आ जाएगा ठीक है जो कि है option A option A is the right answer ठीक है तो यह तो रही एक मेथड़ समझ गया ना x plus y is equal to 8 लिया x into y is equal to 15 लिया फिर दोनों को स्वाल किया quadratic equation मिल गया उसके बाद उसको स्वाल करके x की value मिल गई x की value y की equation में put किया तो y की values मिल गई और जब हमें दोनों numbers मिल गए तो उनका receiver कर लेकर हमें answer निकाल लिया तो यह तो है एक method अब चलिए दूसरा method आपको समझ जातों जो कि एक shortcut है ठीक है तो x into y कितना दिया है 15 दिया है दोनों का गुणफल प्रोड़क्ट 15 है तो अब हमें यह पता लगाना कि इससे कुछ से दो नंबर है जिनका प्रोड़क्ट 15 है और उनका योखफल 8 है तो एक और 15 का प्रोड़क्ट 15 है लेकि उनका योखफल नहीं है तो ये हमारे दो नमबर नहीं हो सकते। ठीक है ना पैकि Dayak Peninsula के दो संकिया तों तो एक के बाद दो से तो 15 कोई डूएर नीजाते है तो तीन से डूएर जाएगा तो 3 पची फंदरह ठीक है ना और इन दोनों का अगर हम योगफल निकालेंगे तो 8 भी आए जाएगा तो इस पर से हम बता सकते हैं कि 3 और 5 यह हमारे दो नंबर है इसमें यह matter नहीं करता है कि X कौन सा है वाय कौन सा है हमें सिर्फ मतलब है कि उन दो नंबर से तो वह दो नंबर में मिल गए है 3 और 5 तो इसके आगे आप खुद कर स सकते हैं कि कौश्चन नंबर सिक्स में कहते हैं दो संख्याओं का योग आट है यदि उनके विद्करम का योग आट भाए पंद रहा है तो दोनों संख्या कौन सी होगी तो यह पिछला वाला कौश्चन यह जिस्ट थोड़ा घुमा के दिया है वहाँ पर नंबर्स दिये योगफल निकालना था यहां पर योगफल दिया है तो इस नंबर्स कुछ से तीन और पास हैं ठीक है आप डिरेक्टली आंसर पर से भी निकाल सकते हैं ठीक है चलिए हम अगला कौश्चन दखते हैं गां अ not necessarily न को उनके विश्ट करॉमुन का योग stereo December 12 और 35 अंकि में के विश्ट करमों का योग निकल या तो यह वहाई वह प्रोसेस नियुकि फिरorgan से जो कि बहुत लें दिये तो हम जाएंगे शॉटकट से सो 35 कि अगर हम निकालेंगे तो एक आएगा साथ और एक आएगा पाच जिनका योगफल भी 12 है और प्रोड़क्ट भी 35 है ठीक है तो यह हमारे दो नमर्स हो गए तो अब करना का है अब बस इंका रेसी प्रॉकल करना है या फिर व्यूत करमों का इनका योगफल निकालना है जो कि आएगा 12 भाई 35 है ठीक है ना ओके तो अब आपको एक इसमें शॉटकट ट्रिक समझाता हो अगर क्वेशन ऐसा है कि दो संक्याओं का योगफल और गुंफल निकाल लिए तो ऐसे में करना कहा है हमें कि जो उसको हमें नूमेरेटर में लिखना है जो कि यहांपर 12 है ठीक है और डिनॉमेरेटर में क्या लिखना है गुंफल को ठीक है नूमेरेटर में योगफल डिनॉमेरेटर में गुनफल तो यह हमारे उनका वित्क्रमों का योग आज जाएगा ठीक है तो यह बहुती की सिंपल एक शॉट ट्रिक हो गया आपके लिए ठीक है बाराव पैटिसी और फारल अंसर चलिए अगला कोशन देखते हैं कि क्या दिया है दो संख्याओं का अंतर तथा गुनफल आड़ तथा 36 है तो उनके वित्क्रमों का अंतर क्या होगा तो अब क्या गरेंगे सिंपल है 36 का अगर हम फ्यक्टर निकालेंगे तो एक नान आएगा एक फोर आएगा जिंका की अंतर पाच है और गुनफल चतिस है तो अब अगर इनके रिसिप्रोकल का अंतर निकालेंगे तो वन बाइफ फॉर माइनस वन बाइन करेंगे तो निकालेंगे तो उसको नुमेरेटर में लिखना है और उनके गुनफल को नुमेरेटर में लिखना है तो यह रहा उनके वीद्प्रोकल का अंतर ठीक गैस तो पाच-बाइथ थर्टिसिक्स या फिर फाइब थर्टिसिक्स और फाइल अंसर ठील आगला कॉशन देखते है स्रिमेंटर क्या बचेगा निकालना है तो इसको भी हम दो तरगा से करेंगे पहला तरगा सुन जाता हूं अभी डिवाड कैसे क्या पचीस से भाग दिया है तो पचीस को लेना है और जो शेश्वल वैश्टा है साथ उसको इसमें याड कर देना है तो हमार पास आजागा 32 त म jagu किने 25 से डिवाड किया 25 से भाग दिया तो एक का भाग जाएगा इस एक इंटू 25 अब प्लसर रिमेंटर सात अएगा तो हम 32 को शीर लिग सकते है तो इस पर से हम बोल सकते किससेर रिमेंटर है हा रिमेंटर है धीक ए तो अम हम क्या करना है इसी नम्बर को यानिकि 32 को ही 5 से डिवाड करना है तो रिमेंटर के आएगा निकलना है तो 5 से भाग देंगे तो 6 का भाग जाएगा और फिर रिमेंटर 2 आज जाएगा ठीक यह प्लस है रिमेंटर 2 आएगा So 2 is the रिमेंटर ठीक है यह तो रही 1 मितर अब शॉटकर ट्रिक से संजो तो क्या करना है 25 से भाग देने पर जो रिमेंटर आया 6 डारेक उसको ही 5 से भाग दे दीजिए तो क्या करना है डारेकली साथ को ही 5 से भाग देना है तो एक क्या भाग जाएगा ठीक है और रिमेंटर 2 आज जाएगा तो यह रही शॉटकट ट्रिक जहां से के रिमेंटर दो आज आएगा तो यह यह करिए फिर यह करिए आप पर निर्भर है कि आपको क्या समझ में आता है ठीक है दोनों तरके से रिमेंटर एक ही आएगा कि उस्षण कोई संक्या 35 से उतनी बड़ी है जतनी कि वह 11 से छोटी है वह संक्या क्या है तो वह संक्या में निकाला है कि वह संक्या क्या होगी तो करना कैसे सिंपल जबाता है मानले जा कि वह नमबर क्या एक्स वह नमबर है तो दिया क्या है वह संक्या 35 से बढ़ी है तो मानले जा कि वह 35 से कितनी बढ़ी है इतने से बढ़ी है ठीक है तो एक्स वह साटिफा इस इकल टू ए मिस ए से बढ़ी है इतने अंग से वह 35 से ब ठीक है ना means x minus 35 is equal to a is equal to 70 minus x तो हम इन दोनों को equal कर देंगे ठीक है तो a का रोल हड़ गए यहाँ पर तो अब जस्ट इसको solve करना है तो यह minus x इदर आके plus x हो जाएगा और x plus x to x और यह minus 35 इदर आके plus 35 हो जाएगा और यह अगर plus 35 हो गया तो इदर आएगा 106 है तो x is equal to क्या लिख सकते है त्रेपन 53 है ठीक है तो वो नमर क्या हो गया एक्स यानिकी 53 वो नमर हो गया जो कि आप्शन भी है ठीक है चले लास्ट है दो संक्याओं का योगफल 32 है उनमें से एक संक्या माइनस 36 है तो दूसरी संक्या क्या है तो एक्स प्लस y is equal to क्या दिया है 32 उनमें से एक संक्या माइन लिजे कि x is equal to क्या है माइनस 36 तो य का वैलू निकालना है ठीक है तो सिंप्ली यह माइनस 36 इदर जाके प्लस 36 हो जाएंगे तो य का वैलू कितना आएगा 68 ठीक है गाइस तो y is equal to 68 इस और final answer जो कि option B ठीक है तो आपको समय को इतने इल्वन कोशन के लिए रहे एंड अगर आपको कोई अगर आपको व्यूड़ अच्छे लगती है तो लाइक कीजिए चैनल व्यूड़ को चैनल को सब्सक्राइब किजिए बेला कंदबान ना भूले ताकि हमारे आन वाले हरेक व्यूड़ के लिए टेस्ट अपदेट्स अब तक पूंशती रहे गाइस ठीक है रिटम में हम आ जेकन पार्ट में तिस देन में बाइ टेक क्यर